इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं oxygen OS 15 update के बारे में, क्योंकि इस update को लेकर काफी नई इंफॉर्मेशन है ना वो सामने निकल के आई है। काफी जल्दी बीटा update है वो यहाँ पर आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा। सो इसकी जो डेट है ना वो मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ और कुछ नए फीचर्स हैं वो सामने निकल के आए हैं, उनके बारे में आगे बात करने वाले हैं। और आप लोगों के लिए मैं एक अच्छी न्यूज लाया हूँ जो कि आगे बात करेंगे। तो वीडियो आपको अच्छी लगती है आप लोग वीडियो को प्लीज लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इंडिया में जैसे ये update है वो सबसे पहले लॉन्च होगा तो आपको वीडियो हमारे चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। अब आपको ये तो पता है कि OnePlus 12 smartphone के लिए कुछ दिन पहले आपको oxygenOS 15 का क्लोज बीटा update का जो फोरम है ना वो देखने को मिला था। तो वो वाला फोरम है ना वो अब यहाँ पर अप्रूव्ड होना स्टार्ट हो चुका है काफी सारे यूजर्स के लिए। तो काफी जल्दी update है ना वो यहाँ पर इंडिया में देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले update है वो इंडिया में OnePlus 12 जो स्मार्टफोन है उसके लिए update आएगा। उसके बाद में OnePlus 11, OnePlus 12R, OnePlus 11R, OnePlus Nord 4 ऐसे स्मार्टफोन के लिए update आएगा। और इनके ऊपर प्रॉपर वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी कि कौन से मंथ के अंदर कौन से डिवाइस के लिए update है ना वो यहाँ पर रिलीज किया जाएगा। पहले मैं आपको कुछ फीचर्स बता देता हूँ, रिलीज डेट हम लोग आगे बात करेंगे। तो गाइस देख सकते हो कलर OS 15 या फिर कह सकते हो oxygenOS 15, जितने भी जो यहाँ पर एप्लीकेशन है ना वो सभी यहाँ पर सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिए डायनेमिक आइलैंड को। अब ये जो डायनेमिक आइलैंड है वो एप्पल का वर्ड है, हो सकता है जब ये फीचर आपको oxygenOS के अंदर मिल जाए तो इसका नेम है ना वो चेंज होगा, जैसे कि यहाँ पर मेंशन किया गया है फ्लूइड क्लाउड, तो ये इसका नेम है ना वो होने वाला है। और आप लोग देख सकते हो लगभग जितनी भी जो एप्लीकेशन है वो सभी इस फीचर को यहाँ पर सपोर्ट करती है। इतनी एप्लीकेशन तो iOS 18 का जो मेन फीचर है ना डायनेमिक आइलैंड, वो एप्लीकेशन है वो भी सपोर्ट नहीं करती है। जैसा कि देख सकते हो रिकॉर्डिंग यहाँ पर करोगे तो आपको ऐसी एनिमेशन मिलेगी और साथ में ये वाली चीज है ना वो यहाँ पर म्यूट अनम्यूट के टाइम पे मिलेगी और ये कुछ आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की एनिमेशन मिलेगी। तो अभी तो हमारा ये जो कैमरा आइकन है वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जब oxygenOS 15 का update आ जाएगा तो हम लोग आईफोन 15 प्रो के अंदर जो डायनेमिक आइलैंड मिलता है वैसे यहाँ पर एनिमेशन है वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और ये सब चीजें आपके साथ में सबसे पहले मैं शेयर कर देता हूँ टेलीग्राम चैनल पे, तो इसको जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सेकंड मैं आप लोगों से बात करूं कलर OS 15 oxygenOS 15 की मेन हाईलाइट्स है ना वो क्या होने वाली है। वैसे फीचर्स तो आपको काफी सारे मिलेंगे, लेकिन मेन मेन फीचर्स हैं वो आपको मिलेंगे लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है कि कौन-कौन से नए फीचर्स है ना वो आपको मिलेंगे कलर OS 15 की लॉक स्क्रीन के अंदर। तो ये एक फर्स्ट मेन फीचर है। सेकंड है एयर ड्रॉप, जो कि आईफोन के अंदर हमें एयर ड्रॉप मिलता है ना, सेम उसी प्रकार से यहाँ पर सिमिलर होने वाला है। दो वन प्लस स्मार्टफोन को कनेक्ट करके इजीली हम लोग बड़ी से बड़ी वीडियो है ना वो सेंड कर पाएंगे। लाइव फोटोज का ऑप्शन आने वाला है। अब ये वाला फीचर भी बाकी यूआईज के अंदर पहले से है, लेकिन ऑक्सीजन ओएस के अंदर पहली बार आने वाला है। स्मार्ट आइलैंड जो कि मैंने आपको फीचर ऑलरेडी बता दिया है, और नया कंट्रोल सेंटर है ना वो भी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो इन चीजों का हमें यहाँ पर काफी दिनों से वेट था, जो कि फाइनली हमें काफी जल्दी मिलेगा। और ये वाली आप लोग जो फोटो देख रहे हो ना वो oxygen OS 15 की जो लॉक स्क्रीन है उसके यहाँ पर ऑफिशियल पिक्चर है। तो देख सकते हो इतनी क्लियर नहीं है, लेकिन आप लोगों ने अंदाजा लगा लिया होगा कि कैसे कैसे नए फीचर्स हैं वो यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर update है वो जब भी रिलीज होगा वन प्लस ट्वेल्व स्मार्टफोन के लिए काफी कम यूजर्स के लिए update मिलेगा, जैसे कि 300 से लेके 500 यूजर्स के बीच में। और update है ना उसकी डेट है वो एक कंफर्म तो नहीं है, लेकिन मैं आपको आइडिया ना वो दे देता हूँ। आने वाले दो वीक्स के अंदर update है वो आ जाएगा। टेन अक्टूबर से पहले पहले update है वो इंडिया में आने के चांसेस है ना वो काफी ज्यादा है। बाकी और कुछ नई न्यूज है वो सामने निकल के आती है, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर इन्फॉर्म कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, तो ज्वाइन कर लेना। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।